जय श्री राम। प्रिय भक्तों प्रिय भक्तों, किसी ने ये पूछा है, इनका कमेंट है कि क्या नाम जप से रोग, कष्ट, दुख दूर होते हैं? तो प्रिय भक्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है और ये प्रश्न आपका भी हो सकता है। तो जानने के लिए हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा और एक एक शब्द को ध्यान से सुनिए ताकि आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। और आपका भी कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि हमारा उद्देश्य यही है कि आपको आपके प्रश्नों के उत्तर मिलें और आप प्रभु से जुड़ें और जुड़ करके इसी जन्म में अपना कल्याण करें। तो देखो भक्तों, नाम जप से चाहे कैसा भी कष्ट हो, दुख हो, रोग हो, छोटे से छोटे से लेकर और बड़े से बड़े तक, यानी कि असाध्य रोग भी क्यों ना हो, वो भी निसंदेह हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ठीक होते हैं। क्योंकि रोग तो बहुत ही छोटी बात है। जिस तरह से समुद्र होता ना था समुद्र, उसकी एक छोटी से छोटी बूंद का अंश के बराबर रोग की वैल्यू होती है नाम के आगे। शास्त्रों में लिखा हुआ है कि एक बार सिर्फ़ राम का नाम लेने से असाध्य रोग दूर हो जाते हैं।
अनंत कोटि पापों का नाश हो जाता है सिर्फ एक बार हरि का नाम लेने से।
सिर्फ़ एक बार राम नाम बोलने से। और राम नाम ही नहीं, कोई भी भगवान का नाम हो, सभी में बराबर शक्ति है। जिसका जिस नाम पे विश्वास है उसी नाम का जप कर लो। तो अब प्रश्न ये उठता है कि होता नहीं है, हम तो नाम तो जप करते हैं। तो देखो भक्तों, वो इसलिए दुख दूर नहीं होता है क्योंकि ना तो हमें उस नाम पर भरोसा है और ना ही हम केवल नाम के आश्रित हैं। हम एक बार उधर भागते हैं, एक बार उधर भागते हैं। जिस दिन हम पूर्णतः उस नाम पर आश्रित हो जाएँगे, उस दिन उसी पल कितना भी बड़ा रोग हो, कोई भी बड़ा दोष हो, कोई भी कष्ट हो, तुरंत ही वो दूर हो जाएगा एक पल में ही। और भक्तों, रामायण में ये लिखा हुआ है कि जितने भी इस दुनिया में रोग हैं, अगर उन रोगों को दूर करना है तो केवल और केवल हरि की कृपा प्राप्त करनी पड़ेगी। अब हरि की कृपा प्राप्त करने के लिए नाम जब भक्ति करना पड़ेगा, एक ही रास्ता है बस। क्योंकि हमें जो अभी दुख मिला हुआ है वो हमारे कर्मों की वजह से मिला हुआ है और कर्म को सिर्फ और सिर्फ हरि का नाम ही काट सकता है। जिस दिन वो कर्म कट गया, जिस दिन उसकी कृपा हो गई नाम जपते जपते, उसी दिन उसी पल वो दुख वो बीमारी हंड्रेड परसेंट दूर हो जाएगी। और ये बीमारियां ठीक करवाना, दुखों से मुक्ति पाना, ये आम इंसानों के काम होते हैं भक्तों। जो असल भक्त होते हैं, भगवान के सच्चे भक्त हैं, वो तो दुख दूर करने के लिए कहते ही नहीं है। क्यों? क्योंकि दुख किसको होता है? दुख होता है मन को। मन से ही हमें दुख और सुख का पता चलता है। इस शरीर को कुछ नहीं होता, मन को ही होता है। तो इसलिए मन को दर्द होता है। और मन को आप अगर हरि में लगा दोगे, नाम में लगा दोगे, तो वहां तो आनंद ही आनंद है, फिर आपको दर्द हो ही नहीं सकता। कितना ही बड़ा दुख हो, आपको उसमें भी आनंद आएगा, क्योंकि आपका मन हरि के नाम में लगा हुआ है। रामकृष्ण परमहंस जी के कैंसर थी, लेकिन बाहर से दिखाने के लिए उनको कैंसर थी, अंदर से वो आनंदित रहते थे। उनके शिष्यों ने कहा कि आप माँ के साथ भोजन करते हो, माँ आपका कैंसर ठीक नहीं कर सकती, आप कहते क्यों नहीं? तो उन्होंने कहा, माँ को पता है मेरे लिए क्या सही है, मुझे इसी में आनंद आता है, इसी में मेरा भला है। तो माँ को सब पता है, मुझे कोई किसी प्रकार का दुख नहीं है, मैं इसी में खुश हूँ। तो ऐसे ही महर्षि रमन के भी कैंसर का फोड़ा था। बहुत सारे ऐसे संत हुए हैं जिनको दिखाने के लिए तो दुख था, लेकिन वो परम सुखी थे अंदर से, क्योंकि उनका मन प्रभु में लगा हुआ था। और जिसका मन प्रभु में लग जाता है वो हर पल हर समय सुखी ही सुखी रहता है, आनंद में ही रहता है। तो भक्तों, अगर आप कष्ट दूर कराना चाहते हो तो नाम जप कीजिए, भगवान आपका कष्ट अवश्य ही दूर करेंगे, आपके रोग दूर करेंगे, क्योंकि उसकी कृपा के बिना तो स्वप्न में भी आपको सुख नहीं मिल सकता। आप वास्तव में तो छोड़ दीजिए, सुख मिलेगा तो श्री हरि की कृपा से, और कृपा होगी उसका नाम जपने से। शास्त्रों में ये लिखा कि राम नाम की औषधि जो खरी नियत से खा, और अंग रोग व्यापे नहीं और महारोग मिट जाए। तो महारोग मिट देता है ये नाम, बस इसे जपिए। कितना सरल है, कितना सुगम है, राम राम राम, जैसे मर्जी जपो, क्योंकि जो मंत्र होते हैं, मंत्रों को जपने के लिए समय देखा जाता है, शुद्ध अशुद्ध देखा जाता है। मंत्रों को जपने के लिए एकाग्रता की जरूरत पड़ती है। मंत्रों में नियम परहेज बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन नाम में तो इतनी सरलता सुगमता है, कोई परहेज नहीं, कोई नियम नहीं। आधी रात को जपो, अशुद्धता में जपो, वो बाथरूम में जपो, सफर में जपो, कहीं भी जपो, और ये इतना लाभ देगा, क्योंकि इस नाम से बढ़कर कुछ भी नहीं है। ये नाम ही आपको सब कुछ दिलाएगा, क्योंकि नाम से ही नामी प्रकट होता है। नाम से ही सारे रोग मिटेंगे, नाम से ही बीमारियां दूर होंगी, नाम से ही संकट दूर होंगे। लेकिन निरंतरता से इसे कस करके पकड़ लीजिए और मरते दम तक इस नाम को छोड़िए मत भक्तों, क्योंकि ये नाम ही आपको बचाएगा। ये हंड्रेड परसेंट सही है। अगर किसी ने नाम जप शुरू कर रखा है तो कमेंट करके अवश्य बताएं, और नहीं कर रखा है तो हमें लिखें कि आज से हमने नाम जपना शुरू कर दिया है। अगर आप हमारी वजह से नाम जपना शुरू कर दोगे तो प्रभु की अपार कृपा हम समझते हैं कि आप हमारी वजह से प्रभु से जुड़े। हमारा यही केवल और केवल एकमात्र यही उद्देश्य है भक्तों। कई कमेंट आते हैं, आप यूट्यूब से पैसा कमाने के लिए ऐसा करते हो, कुछ भी डाल देते हो। पैसे उस प्रभु की कृपा से बहुत है, सब कुछ है, सुखी परिवार है, सुखी हम हैं। हम सिर्फ प्रभु भेजते हैं ऐसे लोगों को कि उनके गुणों का गान करो और उनकी वजह से कोई जुड़े, क्योंकि अगर एक व्यक्ति भी किसी की वजह से प्रभु से जुड़ गया तो इससे बड़ी सेवा का कोई कार्य नहीं है, और ये कार्य आप भी कर सकते हैं। अब आप कहेंगे हम कैसे? वीडियो को शेयर कीजिए, शेयर करने के बाद आपका काम ख़त्म। आपके शेयर करने से किसी एक व्यक्ति ने भी क्लिक कर दिया और वो नाम जप करने लग गया तो उसका पुण्य आपके खाते में आएगा, आपको भी मिलेगी ये परम सेवा फ्री में बिल्कुल। तो अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।